कल सॉल्यूशन में कहाँ तक पढ़े थे? सही है। अच्छा, कुछ क्वेश्चन मैंने दिया था वो बच गया था, उसको सॉल्व कर लेते हैं पहले। चलो, तो यहाँ से प्रॉब्लम में जो बाकी था उसको हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। क्या mole fraction of A in H two O is zero point two. कह रहा है कि कोई कंपोनेंट ए है, ए का जो मोल फ्रैक्शन है वो कितना दिया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट टू। आप एक चीज़ बताओगे मेरे को, अगर इसका मोल फ्रैक्शन ज़ीरो पॉइंट टू है ए का, तो एच टू ओ का मोल फ्रैक्शन कितना होगा? मोल फ्रैक्शन को किससे दिखाते हैं हम लोग, बोलो? जीटा से दिखाते हैं ना, तो ऐसा कर देते हैं ना, X A is equal zero point two, A का मोल फ्रैक्शन अगर ज़ीरो पॉइंट टू है वाटर के अंदर, mole fraction of A in H two O, पानी के अंदर कोई ए कंपोनेंट है उसका मोल फ्रैक्शन ज़ीरो पॉइंट टू है, तो यहाँ पे जो है सो कि जो हमारा एच टू ओ है उसकी अगर मोल फ्रैक्शन की बात की जाए, मैं एच टू ओ ही लिख देता हूँ, तो आई होप वो ज़ीरो पॉइंट एट हो जाना चाहिए। क्लियर? क्योंकि दो कंपोनेंट का मिला हुआ अगर सॉल्यूशन है, दो चीज़ों से मिलके बना विलयन है, तो दोनों का मोल फ्रैक्शन का सम तो वन होता है, तो एक का ज़ीरो पॉइंट टू तो पानी दूसरा बच गया, उसका ज़ीरो पॉइंट एट हो गया, ठीक है। तो मोलालिटी क्या चीज़ होती है बताओ आप? जो मोललता होता है, मोलालिटी होती है, बताओ क्या होता है? Number of moles of solute, यानी विलेय का, विलेय का मोल, यही होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो है सो कि बटा विलायक का द्रव्यमान, यही ना। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो मोललता बराबर, अच्छा विलेय का मोल कैसे निकालते हैं? Given mass by molar mass, यानी वही मोलर द्रव्यमान बटा विलायक का द्रव्यमान। यहाँ पे विलायक कौन है बताओ? पानी है। अच्छा एक चीज़ मेरे को बताओगे, अगर जीटा ए मतलब दो चीज़ों का मेरे को मोल फ्रैक्शन पता है, इन दोनों का रेशियो क्या हो सकता है? देखो तो टू अपॉन एट हो जाएगा।
बोलिए हाँ या ना? यानी इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि टोटल जो हम लोगों का अगर टेन मोल है तो दस मोल में दो मोल कौन है? ए है। हाँ या ना? और दस मोल में आठ मोल कौन है? ये बात समझ आई आपको? क्लियर? यहाँ से आप ऐसा कर सकते हो। तो टोटल हमारा कितना हो गया? दस मोल। तो दो मोल ये रहा और ये कितना हो गया? आठ मोल। तो पानी अगर आठ मोल है, ठीक है, तो आपको पता चल गया अगर एक मोल पानी आप लेते हो तो उसका मास कितना होता है बताओ? अठारह ग्राम होता है, यानी अठारह अपॉन थाउजेंड के जी, अगर के जी में कन्वर्ट कर दो तो, है या ना? तो एक मोल का इतना होगा तो कितना मोल है पानी? आठ मोल है, आठ मोल है ना, तो क्या होगा? अट्ठारह बटा थाउजेंड इंटू एट हो जाएगा क्या? तो ये हो जाएगा क्या? विलायक का द्रव्यमान। तो क्या कर दोगे आप? Eighteen into eight upon thousand यहाँ कर सकते हो। और ये हो जाएगा विलेय का मोल। तो विलेय कौन है? यही है ना, इसका मोल कितना है? दो। तो यहाँ पे हम लोग सीधे टू पुट कर सकते हैं, फिर उसको मोल में कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे जो है सो कि ऐसा हम लोग कर सकते थे, two upon eighteen into eight, और ये थाउजेंड कहाँ चला जाएगा? ऊपर चला जाएगा। इसी को सॉल्व कर दो, जो आएगा सो आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये? चार से कटेगा, ये पच्चीस बार में ये ढाई सौ हो गया, तो दो सौ पचास, यानी दो से और काटोगे तो एक सौ पच्चीस बटा ये नौ हो जाएगा। ज़रा भाग देना कितना आता है, नौ एकम नौ, तीन बचा ना, पैंतीस हुआ, तो नौ तिया सत्ताईस, कितना बचा? आठ, अस्सी। हाँ, फिर नौ नौ इक्यासी, नौ आठ बहत्तर, thirteen point eight, almost thirteen point nine के आसपास आया। समझ? कोई दिक्कत? ठीक है, इसको हम लोग चाहें तो थोड़ा सा रिलेट भी कर सकते हैं, मोल फ्रैक्शन को मोलालिटी से रिलेशन बना करके याद अगर कर लो आप तो जल्दी से सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो मैं इसका रिलेशन आपको कन्वर्ट करके लिखवा दूंगा। ठीक है, फिलहाल ऐसे आप सोच सकते हो कि अगर दोनों का मोल फ्रैक्शन पता है तो आप सॉल्व ऐसे ही करोगे, कोई दिक्कत? या वैसे भी यहाँ पे देखो ना आ क्या रहा है, अगर थोड़ा सा रुके हम लोग इस पर गौर करें तो यहाँ पे क्या आ रहा है, मोललता इज इक्वल, ये वाला वैल्यू क्या था बताओ, जीटा है, उसका मोल फ्रैक्शन। ठीक है, जो विलेय था उसका मोल फ्रैक्शन आप सीधे इस्तेमाल कर सकते हो, और ये जीटा ए और ये एट था ना ये, तो ये यूज़ कर लो जीटा वी, ठीक है। मैं रिलेशन फाइंड आउट करना चाहता हूँ बेसिकली, और इनटू मोलर मास बटा में ऑफ सॉल्यूट यानी विलेय का मोलर द्रव्यमान, और थाउजेंड को ऊपर मैं भेज देता हूँ। आई होप ऐसा कुछ रिलेशन बन सकता है मेरे हिसाब से मोलालिटी और मोल फ्रैक्शन के अंदर। आगे बढ़े, ठीक है। तो ये आप जो है सो कि रिलेशन टाइप पे याद रख लेना, ठीक है, ये काम आएगा। मैं एक बार इसको ये ट्रेस कर देता हूँ कि अगर आप जो है सो कि मोललता को अगर आप मोल फ्रैक्शन के साथ रिलेट कर रहे हो तो ये X A upon X B multiply thousand और इंटू क्या, ये मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, विलेय का मोलर द्रव्यमान। इससे फ़ायदा क्या होगा ना कि जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, उतना नहीं सोचना पड़ेगा। अगर इसमें एक्स ए ये क्या है बताओ, ये विलेय है, ये बात ध्यान रखना आप, कौन सा ये, हाँ ये जो है आपका एक्स ए उसका मोल फ्रैक्शन है। तो ए का मोल फ्रैक्शन यहाँ पे सॉल्यूट है जीरो पॉइंट टू था ना, तो हम लोग zero point two upon zero point eight कर देते, मल्टीप्लाई थाउजेंड करते, और ये कितना आता एटीन, ये पॉइंट से पॉइंट जाता, दो से आठ चार कटता, ये ऐसे कटता ढाई सौ, फिर ये एक सौ पच्चीस बटा नौ आता, सॉल्व करके आ जाता थर्टीन पॉइंट नाइन, जो भी ऑलमोस्ट आया समझ में, ठीक है। तो ये रिलेशन इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो अभी ये रिलेशन कैसे भी आया, थोड़ा सा पिछला वाला डेरिवेशन देखोगे, ठीक है, तो वहाँ से आया, वैसे करके आया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे थोड़ा सा देखो ये डी उठ के यहाँ आ गया है, जाएगा क्या इधर जाएगा, ये रहने दो। कह रहा है the molarity of the solution containing 2.8% weight by volume solution of KOH is given, atomic mass of potassium इतना है, इज मोलारिटी बताना आपको, मोलारता बतानी है आपको भैया। और क्या दिया हुआ गिवन क्या है, गिवन क्या बताओ, हाँ उसका वेट बाई वॉल्यूम परसेंटेज दिया हुआ है, ठीक है, कितना दिया हुआ है 2.8 ऐसा दिया ना। अच्छा इसका क्या मीनिंग जाता है मेरे को बताओगे कि 2.8 ग्राम, देखो लिख रहा हूँ, विलेय हुआ कितना है बताओ, बोलो बोलो, हंड्रेड एम एल में। वेरी गुड। दो दशमलव आठ ग्राम विले हुआ सौ एम एल विलयन में, इसका यही मतलब हुआ। तो बेसिकली हमको जब मोलारिटी फाइंड आउट करना है तो मैं इसको रिवर्स लिखता हूँ। शुरू से ही बात हमको दिमाग में होना चाहिए कि आपको क्या निकालना है, उसके हिसाब से कैसे लिखना है। तो मैं ऐसे लिखता हूँ कि इसका मतलब ये हुआ कि सौ एम एल विलयन में in hundred M L solution two point eight gram of solute, दो दशमलव आठ ग्राम विले है, इसका यही मतलब हुआ। ठीक है, ये करने से फायदा क्या होगा अब मैं आपको बताता हूँ। विले कौन है, ये देखो के ओ एच का सॉल्यूशन है, तो ये आपका सॉल्यूट हो गया। तो पोटेशियम का थर्टी नाइन दे रहा है, पता भी है हम लोगों को, हाइड्रोजन का वन फोर्टी हो गया, उसमें ऑक्सीजन का सोलह जोड़ दो कितना हो गया, फिफ्टी सिक्स हो गया। क्लियर है सबको? तो अगर इसका मोलर मास फिफ्टी सिक्स आ गया तो आप मुझे बताओ ये विले है, कितना विले है बताओ, टू पॉइंट एट ग्राम। तो मैं ऐसे लिखना चाहता हूँ, पहले ऐसे ही लिख रहा हूँ, हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन में ही इसको मोल में कन्वर्ट कर दो, तो कैसे करोगे, two point eight upon fifty six, अरे given mass by molar mass, यही करते हैं ना, अट्ठाईस दूना छप्पन, ऊपर है zero point one by two, पूरा रिजल्ट कितना आएगा बताओगे, जीरो पॉइंट जीरो फाइव आएगा क्या, बोलो हाँ या ना। तो इतना एम एल में zero point zero five mole solute हो गया, उसी को हमने मोल में कन्वर्ट कर दिया। नहीं समझ आ रहा है? अब अगर मैं बोलूं कि मेरे को चाहिए थाउजेंड एम एल में, कितना में, तो कैसे फाइंड आउट करूंगा, तो एक काम कर लो, पहले आप एक एम एल में फाइंड आउट कर लो, तो एक एम एल में कितना हो जाएगा, zero point zero five by hundred, तो थाउजेंड में कितना हो जाएगा, बोलो बोलो। मैंने थाउजेंड एम एल में क्यों निकाला, क्योंकि थाउजेंड एम एल तो एक लीटर होता है भाई, और एक लीटर में विले के कितने मोल होते हैं, वही तो मोलारिटी होती है। कहाँ फॉर्मूला की तरफ हम लोग झांक के देख रहे हैं, इधर तो एक एक नियम से क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहा है, हाँ कि ना। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई में आ जाएगा ये, क्या होगा zero point zero five by hundred. समझते हो आप, इतना टाइम क्यों वेस्ट करना, दो जीरो से उड़ा दो, एक जीरो से मल्टीप्लाई करोगे ये जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। देखो कहीं है, आया है आप में से किसी का? ठीक, आगे बढ़े, चलो नोट कर लो आप जल्दी से, हो गया। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे calculate the molality of forty percent weight by volume solution of M G O if the density of the solution is two gram per M L. ठीक है, सबसे पहले तो हम लोगों को जो सॉल्यूट दिया है, जिसको हम विलेय कहते हैं, वो क्या दिया है बताओ? एमजीओ है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है। अच्छा, उसके बाद परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम दिया हुआ है और वो कितना है? फोर्टी परसेंट दिया हुआ है। उसके बाद क्या दिया हुआ है? डेंसिटी दिया है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दिया हुआ है। डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन और वो कितना दिया है? टू ग्राम पर एम एल। हम्म, ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन हमको पता है। क्या निकालना है? मोलालिटी निकालना है। एकदम सिंपल है, कोई हड़बड़ी वाली बात नहीं है। देखो एक काम करो, सबसे पहले ये जो परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम दे रखा है ना, ये जो फोर्टी ग्राम दे रखा है, यहाँ से कहानी शुरू करो। इसका ये मतलब हुआ कि अगर आप सौ एम एल, क्या बोला मैंने, सौ एम एल अगर विलयन लेते हो, सौ एम एल विलयन में कितना ग्राम, देखो वेट बाई वॉल्यूम है तो ये ग्राम ये एम एल याद रहेगा, और ये हंड्रेड और ये जितना लिखा रहता है वो हो जाता है, ठीक है। तो हंड्रेड एम एल विलयन में कितना, चालीस ग्राम क्या है, सॉल्यूट है। कौन है सॉल्यूट यहाँ पे, तो आप चाहो तो यहाँ पे लिख भी सकते हो एम जी ओ है। क्लियर, बोलो हाँ या ना। अब एक काम करो, इसको कन्वर्ट करो, हंड्रेड एम एल को मुझे करना है मास में कन्वर्ट करना है। क्या करना है, कैसे कन्वर्ट करूंगा, तो ये अगर हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन का जो है सो कि वॉल्यूम है और सॉल्यूशन की डेंसिटी पता है, तो सॉल्यूशन का ही वॉल्यूम, सॉल्यूशन का ही डेंसिटी यूज करके सॉल्यूशन का मास फाइंड आउट कर सकते हो। घनत्व बराबर क्या पढ़ा आपने, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन। आपको मास निकालने हैं तो जरा मल्टीप्लाई करो डेंसिटी में वॉल्यूम से, घनत्व में आयतन से गुणा कर दो, तो घनत्व कितना है टू ग्राम पर एम एल, आयतन कितना है हंड्रेड, मल्टीप्लाई करके बताओ कितना आएगा, बोलो दो सौ हो जाएगा ना। तो सौ एम एल अगर ऐसे भी देखो ना, एक एम एल का दो ग्राम है तो सौ एम एल का कितना होगा भाई, दो सौ ग्राम हो जाएगा। तो मैं यहाँ इसी चीज को ऐसे लिख सकता हूँ, दो सौ ग्राम विलयन में चालीस ग्राम एम जी ओ है। हाँ ना बोलो, नहीं है समझ में कोई दिक्कत? दो सौ ग्राम विलयन में चालीस ग्राम एम जी ओ है, कोई दिक्कत? ठीक है, देखना मोलालिटी कैसे यहीं से आ जाएगा। दो सौ ग्राम को एक काम करो, आ, दो सौ ग्राम में अगर ये चालीस ग्राम है तो मुझे बताओ कि सॉल्वेंट कितना होगा, क्योंकि मोलालिटी के लिए सॉल्वेंट चाहिए, सॉल्यूशन नहीं चाहिए। क्या चाहिए? सॉल्वेंट चाहिए, विलायक। क्या चाहिए? विलायक। तो सॉल्वेंट कितना आएगा? अगर दो सौ ग्राम में ये चालीस है तो सॉल्वेंट तो एक सौ साठ ग्राम होगा। बोलो हाँ या ना। अब भैया तुमको मोललता चाहिए था, मोलालिटी चाहिए था, तो विलेय का मोल क्या बोलो, विलेय का मोल तो कितना है विलयन, विलेय चालीस, और बटा इसका मोलर मास रखो, ये तो गिवन मास हो जाएगा ना। मोलर मास इसका कितना होगा बोलो, मैग्नीशियम का कितना होता है? चौबीस, और इसका होता है सोलह, जोड़ो फोर्टी हो जाएगा। अपॉन विलायक का द्रव्यमान वो भी केजी में, विलायक का द्रव्यमान कितना है? एक सौ साठ, थाउजेंड से डिवाइड कर दो। देखो ये कट के वन हो जाएगा, ये कट के वन हो जाएगा, बटा में ये वन सिक्सटी रहेगा और थाउजेंड ऊपर चला जाएगा। एक जीरो से एक जीरो, चार से काटो, चार से के सोलह और ये कितना आएगा? पच्चीस, तो आया पच्चीस बटा चार। जरा भाग देना, सिक्स पॉइंट कुछ आएगा क्या? सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक है, आया समझ? कोई दिक्कत? ठीक है, करेंगे इसको। देखो ये जो कंसंट्रेशन टर्म जो पकड़ना सीख गया ना, वहां से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। ठीक है, हाँ, कई बार आपको डेंसिटी यूज करना रहेगा तो डेंसिटी आपको दिया जाएगा। ठीक है, और ये हमेशा इस बात का ख्याल रखना, अक्सर गलती हम लोग करते हैं, कहाँ गलती करते हैं? डेंसिटी इस्तेमाल करते हैं सॉल्यूशन का और वो किसी और से मल्टीप्लाई, किसी और के वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देते हैं, किसी और के मास को डिवाइड कर देते हैं। जिसका डेंसिटी लोगे उसी का वॉल्यूम, आई बात समझ में? हाँ, उसी का मास ध्यान रखना। वो चाहे सॉल्यूट का हो तो सॉल्यूट का सब लेंगे, सॉल्वेंट का होगा तो सॉल्वेंट का सब लेंगे, सॉल्यूशन का सब होगा तो सॉल्यूशन का सब लेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे बढ़े। देखो ये क्या है, कह रहा है if the mole fraction of NaCl is same as that of water then molality of NaCl aqueous solution is। देखो यहाँ पे क्या कहा गया कि जैसे एक सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में क्या क्या है, वाटर है, एच टू ओ है, और दूसरा कौन सा चीज़ है, NaCl है। तो NaCl क्या हो गया बताओ, सॉल्यूट हो गया, विलेय हो गया, और ये क्या हो गया बताओ, विलायक हो गया, सॉल्वेंट हो गया। क्लियर है सबको? अब कह रहा है if the mole fraction of NaCl is same as that of water, इसका क्या मतलब हुआ कि जो मोल फ्रैक्शन आपका NaCl का है वही मोल फ्रैक्शन बोलो वाटर का है, दोनों का मोल फ्रैक्शन, दोनों का मोल अंश क्या है, समान है। तो अगर दो चीज़ों को मिला करके आप कोई SOLUTION तैयार कर रहे हो और दोनों का मोल फ्रैक्शन सेम है, इसका क्या मतलब है?
बता सकते हो? जितने मोल्स इसके हैं उतने ही मोल्स इसके हैं। सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के मोल्स क्या हैं? सेम है। आई बात समझ में? जैसे मान लो इसका चार उसका भी चार, तो जरा इसका मोल फ्रैक्शन निकालो चार बटा आठ, इसका भी निकालो चार बटा आठ, इसका एक उसका एक, तो एक बटा दो, इसका भी निकालोगे एक बटा दो, हमेशा तो वही आएगा ना। तो मोल फ्रैक्शन अगर दोनों का सेम है, इसका मतलब क्या है? नंबर ऑफ मोल्स। ध्यान सुनना, मैं मास नहीं कह रहा, मैं मास नहीं कह रहा कि इसका दस ग्राम उसका दस ग्राम, मास और मोल्स दोनों अलग अलग चीज़ें हैं भाई, ध्यान से सुनना बात। आई बात समझ में? एक मोल चींटी ले लो और एक मोल इंसान ले लो, संख्या में दोनों बराबर ही होंगे, छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस का पावर तेईस, लेकिन द्रव्यमान में, आई बात समझ में? तो मैं क्या कह रहा हूँ उस बात पे गौर कीजिएगा, एकदम आहिस्ता आहिस्ता सोचिए। तो if the mole fraction of NaCl, जो मोल फ्रैक्शन NaCl का है सेम एज वही mole fraction that of water, पानी का है, देन मोलालिटी ऑफ NaCl। तो बताना कि अगर एक्वा सॉल्यूशन है, पानी के अंदर NaCl मिला हुआ है, तो बताना है उस सॉल्यूशन का मोललता क्या होगा, मोलालिटी क्या होगी। ये बात समझ आया? तो पहले तो ये क्लियर हो गया होगा कि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो अगर मैं मान के चलूँ कि इस सॉल्यूशन के अंदर आप जितना मर्जी आप मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है सो कि ऐसा मान के चल सकते हो कि ये दो मोल है, ये भी दो मोल है, ये एक मोल है, ये एक मोल है, ये हाफ है, ये हाफ है। ये कुछ समझ आया आपको? कोई दिक्कत? ठीक है। तो अगर मैं मान के चलूँ कि यदि NaCl एवं H2O दोनों के मोलों की संख्या समान है, अर्थात हम लोग यहाँ पे ये कह सकते हैं कि number of moles of NaCl, moles को Na से दिखा, N से दिखाते हैं, तो हम लोग ऐसे कर लेते हैं NaCl का जो नंबर ऑफ मोल्स होगा उसको हम लोग अगर मान लें वन वन, कुछ भी ऐसा मान सकते हैं, और नंबर ऑफ मोल्स क्या मान लें इसका, बोलो H2O, तो कितना हो जाएगा बताओ जरा। हाँ, ये भी वन हो जाएगा, जिस हिसाब से क्वेश्चन दे रहे हैं। अब मेरे को बताओ, मैं मोल फ्रैक्शन फाइंड आउट करना चाहता हूँ, वैसे तो वो गिवन ही था मोल फ्रैक्शन, तो कितना आएगा बताओ, वन बाई टू, और ये वैसे भी इनका सम वन होता है तो ये तो वैसे भी वन बाई टू आ जाएगा, है ना बोलो। अब आप यहाँ पे एक एक इमेजिन करो, आधा आधा इमेजिन करो, चार चार इमेजिन करो, ये नहीं बदलने वाला। सोचो मोल फ्रैक्शन, अरे आप चार चार भी लोगे तो ऊपर चार बटा आठ आएगा, इसका भी चार बटा आठ आएगा, कट के तो एक बटा दो ही आएगा, आया ना। तो मोल फ्रैक्शन ये रहेगा। अब बताओ मेरे को कि आपको क्या निकालना है, मोललता।
और अभी अभी मोललता और मोल फ्रैक्शन के बीच एक रिलेशन हमने डिफाइन करा था, बताओ क्या था? विलेय का मोल फ्रैक्शन था ऊपर जीटा ए, जीटा ए क्या था? विलेय का मोल फ्रैक्शन। तो यहाँ पे अगर मैं उसको सॉल्व करना चाहूँ तो विलेय इसमें कौन होगा? NaCl। तो भैया NaCl का मोल फ्रैक्शन कितना है? वन बाई टू बटा जीटा वी है ना, विलायक का मोल फ्रैक्शन, तो वो भी तो वन बाई टू ही है, बोलो है ना। और नीचे किसका मोलर मास था? हाँ, सॉल्यूट का। तो इधर कौन सॉल्यूट है? अरे बोलो, NaCl है। तो क्या करोगे आप बोलो? यहाँ था ना, हम लोग हटा दिए क्या? ये मोलर मास ऑफ सॉल्यूट कितना हो जाएगा बताओ, जोड़ो ना थोड़ा सा, ये हो जाएगा कौन सा बताओ? ये सॉल्यूट का होगा कि सॉल्वेंट का होगा? ठीक से देखो, बहुत बड़ा मिस्टेक हुआ यहाँ पे, सॉल्वेंट होना चाहिए था। ये अठारह किसका था? अरे इसमें mole fraction of A, solute तो इसमें ए था, ए के बारे में तो कुछ आता पता ही नहीं है। यहाँ पे वाटर तो सॉल्वेंट था ना भाई, तो मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट होगा। फॉर्मूला ही गलत कर लिया हम लोगों ने, प्लीज आप ठीक कर लीजिए थोड़ा सा। हो गया, ठीक कर लिया आपने? उस टाइम हम लोग गौर नहीं किए। ये सॉल्यूट था, वाटर सॉल्वेंट था, तो ये किसका था? ये मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट था। ये जहां भी आपने रिलेशन लिखा है प्लीज उसको ठीक कर लीजिए। वो क्या बोलते हैं इंग्लिश में? एक्सट्रीमली सॉरी। तो हिंदी में क्या बोलेंगे? हाँ, दिल से सॉरी। और कुछ? और, और दिल के गहराइयों से माफ़ी है। हाँ, आप लोग भी कह रहे हैं माफ़ कर दिए जाइए, क्या बात, आप लोग के भी हृदय बहुत बड़े हैं। चलिए शुक्रिया आप सभी का। वापस आते हैं तो यहाँ पे, अ, सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन अपॉन सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन। सॉल्वेंट का मोलर मास कितना है? सॉल्वेंट कौन सा है? पानी है। भैया क्या आएगा? अठारह। मल्टीप्लाई ऊपर क्या था याद करो सही से, थाउजेंड था। ये गया काम से, इसको डिवाइड करो जरा, बोलो बोलो, फिफ्टी फाइव पॉइंट ये आया क्या?
तो मोल फ्रैक्शन सेम था इसलिए ऐसा आ गया, अगर मोल फ्रैक्शन सेम नहीं होता तो थोड़ी आता। अरे दोनों का इक्वल मोल फ्रैक्शन था ना, जीटा ए जीटा बी, इसलिए ऐसा आ गया। अगर ये डिफरेंट होता तो फिर कहाँ से आता, पानी का थोड़ी ना हो जाता, नहीं होता। हाँ प्योर वाले वाटर के केस में हम लोग निकाले थे ना, हाँ ठीक है। चलो इस क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कहा जा रहा है, calculate the molarity of the following solution. ये तीन सॉल्यूशन दिए गए हैं और तीनों में आपको मोलारिटी फाइंड आउट करना है। कह रहा है चार gram of caustic soda, uh, is dissolve in 200 M L of the solution. चलो पहला में हमारा कितना है बोलो, चार ग्राम कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा मतलब बोलो एन ए ओ एच, ठीक है। तो इसको जरा मोल्स में कन्वर्ट करो, कितना आएगा बताओ, बोलो बोलो। चार बटा इसको करो ना, फोर्टी आ जाएगा ये, हाँ ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन मोल। कितना आ गया, बस खत्म हो गया, सॉल्व हो गया। मोलैरिटी निकालनी थी ना, मोलरता, तो विलेय का मोल जीरो पॉइंट वन ऊपर रख दो और ये दो सौ एम एल है, थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे तो जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा, टू, पॉइंट से पॉइंट गया, one by two, one by two का मतलब जीरो पॉइंट फाइव, मोलैरिटी को कैपिटल एम से खेल खत्म। आया समझ, कोई दिक्कत? ठीक, नोट किया जाए, फिर दूसरा करेंगे यहीं पे। हो गया? हाँ कोई बाकी है तो बोलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, वापस आते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है 5.3 gram of anhydrous sodium carbonate, anhydrous, sorry anhydrous नहीं हो, एनहाइड्रस। एनहाइड्रस का ये मतलब हो गया उसके साथ पानी वानी नहीं है, ठीक है। हाँ, वाटर का मॉलिक्यूल ना जो होता है वो इसके साथ कनेक्ट होता है कई बार, sodium carbonate N A two C O three, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सो कि हम लोगों का जो बी नंबर है उसमें इसकी कहानी चल रही है N A two C O three, ठीक है, is dissolve in hundred M L of solution. अरे भाई ये भी बन जाएगा, सिंपल है, निकालो जरा इसका कितना होगा, अभी निकाला था ना हमने, इसका एक मोलर मास कितना हो जाएगा, अगर आप निकालोगे तो इसका मोलर मास आएगा, जोर से बोलो जय माता दी, एक सौ अच्छा, कितना आएगा, एक सौ अच्छा। कितना ग्राम दिया है बताओ, एनहाइड्रस है, एनहाइड्रस है, पानी नहीं है, बस यही है। तो सिंपल सिंपल बताओ बताओ नंबर ऑफ मोल्स कितने आएँगे, Given mass 5.3, molar mass 106, ये कटेगा, ऊपर 0.1 था बटा में 2 आएगा, ये 0.05 हो जाएगा। यस और नो? कोई दिक्कत? वो 100 एम एल है, जल्दी बोलो। हाँ, उसको लीटर में कन्वर्ट करो, जल्दी से बताओ मेरे को क्या आएगा। अरे 1000 से डिवाइड करोगे 0.1 हो जाएगा, तो हो गया ना खत्म। मोलरता चाहिए ना आपको, मोलैरिटी, मोलरता क्या करोगे, 0.05 अपॉन 0.1, एक जीरो ऊपर भेज दो, 0.5 आ जाएगा, कहानी खत्म। आ गया फिर से 0.5, ये भी ठीक है। दूसरा का भी आंसर आ गया, पहला का भी आ गया, तीसरा एक बचा हुआ, जल्दी से करो, वो भी कर लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है, पढ़ो। 0.365 ग्राम ऑफ प्योर HCl, हम्म ठीक है, gas is dissolve in 50 ml of solution. खत्म करो कहानी। देखो सीधे मैं मोलरता लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ बोलो, सीधे मोलरता, विले का मोल, ये सॉल्यूट है, कौन है सॉल्यूट, HCl। गिवन मास कितना, जल्दी बोलो, 0.365, और इसका मोलर मास होता है HCl का 36.5। वो देखो 50 ml है तो 50 अपॉन क्या कर दो, 1000 कर दो, चलेगा, बढ़िया, बहुत अच्छे। ये कर दो 365, नीचे भी 365, और इसको बताता हूँ, घबराओ मत, ये 1000 ऊपर जाएगा, 50 नीचे आएगा। ऊपर कितना था बताओ, ये 3 अंक छोड़ के दशमलव, आप चाहो तो 3 जीरो और नीचे डाल लो, बोलो कोई दिक्कत, नीचे एक अंक छोड़ के था, एक जीरो और ऊपर डाल दो, चलो खत्म करो, 3 1 4 0, 2 2 4 0, खत्म हो गया। ये पूरा गया काम से, 1 अपॉन फाइव, जीरो पॉइंट टू, खेल खत्म, आ गया ना। आप कैलकुलेशन कैसे भी करिए, इससे कुछ डिफरेंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने डायरेक्टली बस कर दिया, जल्दी करो। ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए होमवर्क में है और कल आप इसको ट्राई करके आइएगा। तो चलो अपने थ्योरी, थ्योरी की बात कर लेते हैं, थोड़ी सी रिवीजन हो जाए हम लोगों का।
हाँ, तो हम लोग इस क्वेश्चन पे थे, याद है आपको? इस क्वेश्चन में मैंने आपको बोला था कि ये तीनों सिचुएशन में X A, X B, Y A, Y B और पी टी ये आपको फाइंड करने हैं और डेटा प्रिपेयर करके लाना है, ठीक है। तो मैं आपसे वही चीज़ पूछ रहा हूँ, आप सब डेटा ज़रा बताना। आ, पहले सिचुएशन में जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्स ए, एक्स ए चाहिए, एक्स बी चाहिए, वाई ए, वाई बी और फिर मुझे क्या चाहिए, पी टी। पी टी क्या होता है बताओगे? बोलो, आप लोग बोल नहीं रहे हैं। टोटल वेपर प्रेशर जिसमें दोनों मिक्स्ड होते हैं, यही ना? चलो बहुत अच्छी बात है ये। फिर मुझे बताओ पहले वाले कंडीशन में एक्स ए कितना था? 0.5, एक्स बी कितना था? 0.5, यानी one by two, one by two. Y A कितना आया था? 0.75, ये कितना आया था? 0.25। ये बताओ 50 टॉर, यही था ना? ठीक है। ये उस कंडीशन में ये सारा वैल्यू है जब वेपर प्रेशर कितना बनता है, बहुत थोड़ा सा, ये बात समझ में, बहुत कम, थोड़ा सा स्पेस देते हैं। जब हम लोगों ने ऐसा सोचा था कि सॉल्यूशन में जो एक मोल हम लोगों ने ले रखा था, याद है, दो कंपोनेंट है ना, ए और बी, तो ए का जो है 0.5 मोल, अगर आपको देखो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप और सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हो, लेकिन ये क्वेश्चन आप दिमाग में याद कर लो, इसका पूरा डेटा याद होना चाहिए कि दो मेरे पास कंपोनेंट है ए और बी, दोनों के एक एक मोल है। जो ए था उसका पी ए नॉट यानी प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर था 75 और पी नॉट बी था 25। फिर उसका तीन स्टेप में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि थोड़ा सा वेपराइज होता है तो X A, X B, Y A, Y B और आपको पी टी फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड स्टेप में ये है कि जब ए का जो कंपोनेंट ए है, जो अवयव ए है, उसका 0.5 मोल वेपराइज होता है, वेपर में चला जाता है, तो आपको बताना है फिर X A, X B, Y A, Y B. और फाइनली जब उस सॉल्यूशन के अंदर एक लास्ट ड्रॉप बच जाता है तो उस सिचुएशन में आपको बताना है कि X A, X B, Y A, Y B क्या है। यही पूरा क्वेश्चन है। तो जैसे मैंने इधर देख के ये पीठ पीछे जो मेरा क्वेश्चन पड़ा हुआ मैंने आपको सुना दिया, वैसे ये पूरा क्वेश्चन आपके दिमाग में होना चाहिए और इसका कैलकुलेशन नहीं, इसका डेटा दिमाग में होना चाहिए, ठीक है।
आई बात समझ में? तो ये जो है सो कि डेटा दिमाग में रहेगा तभी जो है सो कि आप कर पाओगे। तो पहले वाले सिचुएशन में जब थोड़े से वेपर्स बनते हैं, पिस्टन हल्का सा लिक्विड सरफेस के ऊपर होता है, तो उस सिचुएशन में X A X B Y A Y B P T इतना है। दूसरा, जब हम लोग 0.5 मोल वेपराइज हुआ था ए का, तो उस टाइम हम बी का भी निकाले थे कितना वेपराइज हुआ था, ठीक है, लेकिन हमको उससे मतलब नहीं है, मोल फ्रैक्शन से मतलब है। तो ये कितना हो गया था, ये हो गया था 0.4, याद है आपको, ठीक है। और ये मैं कैसे आकलन लगा सकता हूँ कौन घटेगा कौन बढ़ेगा, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा हिंट्स करना चाहूँगा। जो आप लोगों को पी ए नॉट दिया गया और पी बी नॉट, तो ज़्यादा कौन था? P A naught seventy five torr है, है ना, और पी बी नॉट कौन है, कितना है, सेवन ट्वेंटी फाइव टॉर है। तो प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर किसका ज़्यादा है, कंपोनेंट ए का कि बी का? ए का, अवयव ए का। तो जिसका प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर ज़्यादा होता है वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है। ज़्यादा जो वोलेटाइल होता है वो तेजी में जो है सो कि उसके जो कंटेंट होंगे वो उड़ के जाएंगे, तो उसका मोल फ्रैक्शन डिक्रीज करेगा। आई बात समझ में, ये ध्यान रखना। तो मोल फ्रैक्शन इसका डिक्रीज कर रहा है, देखो ये 0.5 से कितना होगा, 0.4, और इसका कितना हो जाएगा, 0.6। देखो एक्स एक्स बी का सम हमेशा 1 रहना चाहिए, ये देखो जोड़ के देखो 1 आएगा, ये भी जोड़ के देखो 1 आएगा। आई बात समझ में। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, ये डिक्रीज कर रहा है, ये इंक्रीज कर रहा है। इसका ये मतलब नहीं कि ये बढ़ते जा रहा है उसमें बी आप डाल रहे हो, मैं पिछले क्लास में भी समझाया था, मतलब इसकी तुलना में ये तेजी से वेपराइज हो रहा है, इसका ये सेंस है, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने ये निकाला था, बताओ कितना है, 0.64, क्या बोल रहे हैं आप लोग, 0.66, और ये कितना आया था, 0.33 आया होगा फिर। चलो ये बताओ, 45, 45 टॉर, ठीक है, अच्छा है, आपने अगर कैलकुलेट किया है तो बढ़िया चीज़ है। तीसरा बताओ, हम्म बोलो, ये 0.25 हो गया, देखो अभी भी और डिक्रीज कर गया ये, इसका क्या हाल हुआ उस लास्ट ड्रॉप में, ये 0.75, ये बताओ 0.5, ये 0.5, कोई दिक्कत? और पीटी कितना हो गया था, इतना आया है। ये सब मैंने कैलकुलेट नहीं किए, आप करके आए हो वो बता रहे हो, डेटा मैं लिख रहा हूँ, अगर गलती होगी तो आपकी मानी जाएगी, मेरी नहीं। आई बात समझ में? ठीक है, आगे बढ़े। चलो अब हम लोग जो है सो कि इस चीज़ को थोड़ा सा ऑब्जर्व करते हैं, ध्यान देते हैं कि यहाँ पे एक चीज़ समझना है हम लोगों को, और वो क्या चीज़ है थोड़ा सा गौर कीजिएगा। यहाँ पे हम्म, ये हम लोग का एक कंटेनर है, ठीक है, और इसमें जो है सो कि मैं प्योर वाटर ले लेता हूँ, शुद्ध जल। क्या ले लिया मैंने? शुद्ध जल ले लिया, प्योर वाटर ले लिया। ये रहा पिस्टन, ठीक है, और इसका टेम्परेचर जो है सो कि एक कांस्टेंट टेम्परेचर है, ठीक है। ऊपर से जो है सो कि जो प्रेशर अप्लाई किया जा रहा है इस कांस्टेंट टेम्परेचर पे, मैं मान लेता हूँ कि इसका जो वेपर प्रेशर है अंदर से वो है वन ए टी एम का। कितने का है बोलो? इस सॉल्यूशन का अपना एक कांस्टेंट टेम्परेचर है, उस कांस्टेंट टेम्परेचर पे इसका जो वेपर प्रेशर है वो कितना है बोलो? वन ए टी एम का। अब मान लो ऐसा हो जाए कि ऊपर से जो पिस्टन के द्वारा एक्सटर्नल प्रेशर, बाह्य दाब, बाहर से जो प्रेशर लगाया जा रहा है, वो जो बाह्य दाब है, एक्सटर्नल प्रेशर है, उसको मैं अगर कर दूं जैसो कि 1.5 एटीएम या 1.2 ऐसा कुछ, तो क्या होगा? अंदर वेपर्स का जो प्रेशर है वो क्या होगा? कम है। ऊपर से जो एक्सटर्नल प्रेशर लग रहा है वो क्या है? ज़्यादा है। तो इसको प्रेशराइज करके फिर वो क्या कर देगा? कंडेंस कर देगा, संघनन करा देगा, और फिर से फाइनली जो वो वेपर फेज थे ना वो फिर लिक्विड में कन्वर्ट कर जाएंगे और फाइनली पिस्टन उस लिक्विड सरफेस को टच करेगा, ठीक है। ऐसा सोचो अगर यहाँ पे अंदर का वेपर प्रेशर कितना था? वन एटीएम। भैया ये कौन सा? अरे जब पीटी निकालते हो ना टोटल प्रेशर, तो चूंकि यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ लिक्विड की बात करी है तो मैं ऐसा कहना चाहता हूँ पी एच टू ओ पानी है तो उसका प्रेशर और प्योर फॉर्म है तो बोलो ऐसे, अरे पी ए नोट बोलते हो ना भाई, तो एच टू ओ का पी नोट कितना होगा उसकी बात चल रही है। प्योर फॉर्म में पानी है, शुद्ध है, अकेला है, उसके साथ कुछ मिला उला नहीं है, उसका अपना एक वेपर प्रेशर होता है, हर लिक्विड का अपना एक प्योर वेपर प्रेशर होता है। मैं कह रहा हूं कि इसका एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे, टेम्परेचर का मैं कोई डेटा नहीं दे रहा हूं, मैं कह रहा हूं एक टेम्परेचर होगा, उस कांस्टेंट टेम्परेचर पे इसका जो वेपर्स बना हुआ उसका अंदर से प्रेशर लग रहा है, इस पिस्टन के ऊपर वन एटीएम का प्रेशर लग रहा है। क्लियर है सबको? एटीएम प्रेशर का यूनिट है, हाँ, ऑटोमेटिक टेलर मशीन, पैसा निकालो पैसा डालो, वो वाला काम नहीं। तो इधर जो है सो कि अंदर से प्रेशर लग रहा है। अब समझो बात, अगर बाहर से आप प्रेशर नहीं लगाओगे, ऐसे इसको खुला हटा दो, फिर तो वेपर्स निकल जाएंगे ना भाई, फिर तो प्रेशर ही नहीं बनेगा। समझ आ रही बात? तो आप जो है सो क्या ऊपर से पिस्टन लगा के रखे हो, सोच के देखो कि मैं क्या कर दूं, ऊपर से 0.9 एटीएम का प्रेशर कर दूं, ये वन से कम है कि ज्यादा है? अगर ये वन से कम है तो क्या होगा बताओ?
ये प्रेशर कम है, यहाँ का वेपर प्रेशर ज़्यादा है, तो प्रेशर अगर नीचे से ज़्यादा है ऊपर कम है, तो ये पिस्टन कहाँ मूव करेगा? ऊपर। अगर पिस्टन ऊपर मूव करेगा तो नीचे का वॉल्यूम जो होगा स्पेस बढ़ेगा। बहुत बारीकी से सोचना आराम आराम से, स्पेस इसके अंदर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो क्या होगा, ज़्यादा वॉल्यूम आएगा तो इसके जो कंटेंट होंगे और वेपराइज होंगे। अरे बोलो हाँ या ना। फिर जो ऐसा वेपराइज होगा तो क्या होगा, अरे बोलो हाँ या ना। ये बात समझ में आ रही है आपको? तो यहाँ पे क्या होगा कि अंदर का प्रेशर कितना है बोलो, वन एटीएम। अब ये जो जैसे ही इधर का प्रेशर कम है, 0.9 एटीएम का प्रेशर है, तो ये कम है, ये अंदर जो वेपर्स बने हैं ये प्रेशर वन एटीएम का लगा रहे थे, इसके वजह से पिस्टन ऊपर भागेगा, यहाँ का प्रेशर हो जाएगा लो। यहाँ भी तो होगा, जैसे मान लो कोई ज़्यादा प्रेशर में रह रहा है, पिस्टन ऊपर गया तो प्रेशर लो नहीं हो जाएगा, हो जाएगा, लेकिन जैसे ही उसको स्पेस मिलेगा फिर से क्या होगा, वेपर्स बनेंगे। प्योर फॉर्म में ध्यान से सुनना, इस कांस्टेंट टेम्परेचर पे उसका प्योर फॉर्म में प्रेशर कितना है, वन एटीएम का। तो जैसे ही इसका प्रेशर कम होगा तो फिर से अपना प्रेशर मेंटेन करने के लिए वेपर्स बना देगा। ये बात समझो, क्या होगा, फिर से प्रेशर कितना हो गया, वन एटीएम। बाहर प्रेशर कितना है, अभी भी 0.9 एटीएम है। क्या होगा, ये 0.9 एटीएम है, अंदर का प्रेशर कितना है, वन एटीएम है, नीचे का प्रेशर वेपर प्रेशर हाई है, ऊपर का प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर लो है। फिर क्या होगा, पिस्टन ऊपर बढ़ेगा, पिस्टन ऊपर बढ़ेगा, अंदर का प्रेशर फिर से लो होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, फिर और गैस वेपराइज होगा, फिर से प्रेशर वन एटीएम, वन एटीएम हो जाएगा। अभी भी प्रेशर ऊपर का 0.9 एटीएम है, नीचे का प्रेशर 1 एटीएम है, अभी भी पिस्टन ऊपर खिसकेगा, ये पिस्टन ऊपर खिसकता जाएगा, वाटर का कंटेंट वाष्पीकृत होता जाएगा, वेपर में बदलता जाएगा, बदलता जाएगा, बदलता जाएगा। ये कुछ समझ आया? नहीं आया? आई बात समझ में? ठीक है, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे, एक नियत ताप पर किसी भी प्योर लिक्विड का, किसी भी शुद्ध द्रव का जो वाष्प दाब होता है, वेपर प्रेशर होता है, वो एक कांस्टेंट वैल्यू होता है। और ये मैंने बोला कि वन एटीएम में मान लो किसी एक टेम्परेचर पे प्योर जो हमारा वाटर है, शुद्ध जल है, इसका जो वाष्प दाब है, मैंने बोला वन एटीएम का प्रेशर है। अभी वन एटीएम का प्रेशर अंदर से लगा रहा है और ऊपर से जो पिस्टन लगा है वो मैंने प्रेशर उससे दिया 0.9 एटीएम का, तो ऊपर वाला प्रेशर कम है, नीचे वाला प्रेशर वेपर का ज़्यादा है, पिस्टन ऊपर शिफ्ट करेगा, ऊपर शिफ्ट करेगा तो ये प्रेशर नीचे कम हो जाएगा। और भैया नीचे अगर प्रेशर कम हुआ तो प्रेशर तो वन एटीएम आएगा फिर से, क्योंकि प्योर वाटर का एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे प्रेशर इतना ही होता है, वेपर प्रेशर। तो ये प्रेशर मेंटेन करने के लिए और वाटर वेपर्स में कन्वर्ट करेंगे। आई बात समझ में? तो क्या होगा, मैं यही प्रोसेस पूरा समझा रहा था कि फिर से क्या होगा, ये जो है सो कि आपका प्रेशर फिर वन एटीएम हो जाएगा, ऊपर का प्रेशर 0.9 है, ऊपर प्रेशर अभी भी लो है, नीचे प्रेशर फिर हाई है, क्या होगा? पिस्टन फिर से ऊपर मूव करेगा, फिर नीचे का प्रेशर थोड़ा सा डिक्रीज करेगा, लो होगा। अगर प्रेशर नीचे का डिक्रीज करेगा तो फिर अपने प्रेशर मेंटेन करने के लिए फिर और वाटर वेपर्स में बदलेंगे, फिर जो है सो कि फिर प्रेशर वन एटीएम आएगा, ये प्रोसेस चलता रहेगा, ये प्रोसेस चलता रहेगा। धीरे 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 ये जो पानी है वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करता जाएगा, करता जाएगा, करता जाएगा। ये पिस्टन ऊपर मूव कराते जाइए, कराते जाइए, एक ऐसा टाइम आएगा, एक ऐसा टाइम आएगा, एक ऐसा टाइम आएगा जिस पर ये पूरा का पूरा वाटर क्या हो जाएगा, वेपराइज हो जाएगा, वाष्पीकृत हो जाएगा। सही बात समझ में? कोई दिक्कत? ठीक है। और उस टाइम पे जो है सो क्या रहा, सोच के देखो, उस टाइम पे वो प्रेशर 0.9, नीचे क्या रहा, 1 एटीएम। जब पूरा पानी वेपराइज हो गया, आराम से सोचो, कोई दिक्कत नहीं है। जब पूरा पानी वेपराइज हो गया, अब अंदर का प्रेशर 1 एटीएम, ऊपर का प्रेशर 0.9, ऊपर प्रेशर कितना है 0.9, नीचे का 1 एटीएम। अभी प्रेशर हाई है, अब क्या होगा, पिस्टन ऊपर अभी भी जाएगा, लेकिन अब अगर पिस्टन ऊपर गया तो नीचे का प्रेशर फिर लो होगा। वन से क्या होगा, 0.99, 0.98, 0.97 ऐसा होगा। वो किधर जा रहा है, 0.9 की तरफ। और नीचे, अब नीचे वाला प्रेशर घट रहा है, नीचे वाला प्रेशर घट रहा है तो और कोई वाटर अब बचा नहीं है कि वेपराइज होकर के इस प्रेशर को मेंटेन कर सके, फिर से इसको वन एटीएम तक पहुंचा सके। तो बस क्या होगा, ये प्रेशर डिक्रीज करता जाएगा। एक टाइम पे क्या होगा, 0.9, नीचे का भी प्रेशर 0.9। ये बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, क्योंकि और लिक्विड है नहीं बचा, ये वेपराइज होकर के उस प्रेशर को वन एटीएम बना सके। ये बात समझ में आ रही है आपको? उसके बाद ऊपर का भी 0.9, नीचे का भी 0.9, ये बैलेंस हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है? अरे बोलो हाँ या ना। ठीक है, तो ये चीजें होंगी। तो ये पूरा प्रोसेस एक बार आप खुद से सोचो, खुद से करो। ठीक है, इससे क्या समझ में आ रहा है कि आप ध्यान से देखो, ये पूरा का पूरा जो लिक्विड है, पूरा का पूरा जो वाटर है, जो प्योर फॉर्म में है, ये हमने क्या किया, बस जस्ट इसके ऊपर 0.9 एटीएम प्रेशर लो किया, एक्सटर्नल प्रेशर जो था, बाह्य दाब जो था, उसको हमने इसके वेपर प्रेशर से कम कर दिया, और ये पूरा लिक्विड इसी प्रेशर पे क्या हुआ, वेपराइज कर गया। हुआ ऐसा? अरे बोलो हाँ या ना, ऐसा हुआ। यहाँ पे जो है सो कि अगर देखो, एक चीज देखने को मिलेगा आपको जो है सो कि, कि हम लोगों का ये पूरे आ, क्या हो रहा है, मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि पूरा जो लिक्विड है, जितना आपने इसमें वाटर ले रखा था, उस पूरे वाटर के वेपर में कन्वर्ट करने के दौरान जो प्रेशर था, जो वेपर प्रेशर था, वो कांस्टेंट था या बदल रहा है? वो कांस्टेंट था या बदल रहा है?
ये था। हमेशा अंदर का वेपर किस प्रेशर को मेंटेन करने के चक्कर में लगा हुआ है? वन एटीएम। ये बात आपको समझ आ रही है, ठीक है। तो ये वन एटीएम के प्रेशर पे जैसो कि ये पूरा का पूरा, ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। तो हम लोगों का ये पूरा का पूरा प्योर वाटर जैसो कि वेपर में कन्वर्ट कर जाएगा। ये बात आपको समझ आई, कोई दिक्कत? ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखो क्या हो रहा है, ये जरा देखना, दो चीजों का मिला हुआ सॉल्यूशन है, दो कंपोनेंट है ए और बी, दोनों का एक मिक्सचर है। हम लोग पिछले क्लास में याद करो सही से क्या किया गया था, वहाँ पे जो है सो कि अगर ठा-, ठीक से देखो यहाँ पे कि जब इसका मोल फ्रैक्शन 0.5, इसका मोल फ्रैक्शन 0.5, इन दोनों का कंटेंट अगर सेम है तो उस टाइम पे जब थोड़ा सा आपने पिस्टन को ऊपर किया था, थोड़ा सा, और थोड़ा सा वेपर्स बना था, तो उस टाइम वेपर प्रेशर जो आप कैलकुलेट किए थे वो कितना था देखो ठीक से, 50 टॉर। हाँ, उसके बाद क्या हुआ कि आप जो है सो कि थोड़ा सा आपने क्या किया, पिस्टन को ऊपर किया आपने, और जाहिर सी बात है कि ऊपर का प्रेशर आपने लो किया होगा, piston as a external pressure low करोगे, पिस्टन को ऊपर करोगे तो क्या हुआ, ज्यादा मोल्स क्या हुआ, वेपराइज हुआ। लेकिन जब इसके मोल्स वेपराइज हुए तो जो प्रेशर है, अब जो वेपर प्रेशर है वो देखो क्या हो गया, ये डिक्रीज कर गया, 45 टॉर हो गया, 50 से कितना हो गया, जबकि वाटर के प्योर वाटर के केस में ऐसा नहीं था, या प्योर लिक्विड के केस में ऐसा नहीं होता। ये कुछ समझ आया? आप एक सॉल्यूशन को लेके जा रहे हो, ध्यान से सुनो, आप एक सॉल्यूशन को लेके जा रहे हो तो अंदर का जो वेपर प्रेशर है वो ध्यान से देखो, जैसे जैसे पिस्टन ऊपर जा रहा है वो वैल्यू क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, वो नीचे गिर रहा है, कम हो रहा है। जबकि यहाँ पे प्योर के फॉर्म, प्योर फॉर्म में क्या हो रहा था, ये शुद्ध अवस्था में क्या हो रहा था, ठीक है। यहाँ भी ऐसा करोगे जैसे पिस्टन ऊपर करोगे तो नीचे का प्रेशर एक वन एटीएम है, जो प्योर लिक्विड होता है उसका वाष्प दाब एक कांस्टेंट वैल्यू होता है, लेकिन जैसे ही पिस्टन ऊपर करोगे तो प्रेशर लो होगा, लेकिन तुरंत उस प्रेशर को मेंटेन करने के लिए फिर से क्या हो जाएगा, वेपर आ जाएँगे, और फिर से क्या हो जाएगा, प्रेशर वन एटीएम का वन एटीएम है अंदर का। ये बात समझ में आई? तो इंटरनल वेपर प्रेशर जो प्योर लिक्विड का है वो क्या है, कांस्टेंट है, नियत है। जो अंदर का जो वाष्प दाब है किसी भी शुद्ध द्रव का वो क्या है, नियत है, कांस्टेंट है, फिक्स्ड है। ये बात समझ में आ रही है आपको? कोई दिक्कत? और हाँ, यही चीज सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, दिमाग को जोर डालो। नीचे से वेपर प्रेशर वन एटीएम था, ऊपर से भी वन एटीएम कर दो, बताओ क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, वहीं पे रहेंगे वो, पिस्टन जहाँ का तहां रहेगा, कुछ होगा ही नहीं। हाई कर दोगे क्या होगा, रिवर्स प्रोसेस शुरू हो जाएगा, कंडेंसेशन होने लगेगा, वो दबा करके कंडेंस कर देगा। अरे बोलो हाँ या ना, ये बात समझ आती है आपको? ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप एक प्योर लिक्विड को पकड़ के सोचो और एक सॉल्यूशन को पकड़ के सोचो।
एक शुद्ध द्रव को पकड़ो और एक ए और बी से मिला हुआ, पानी के साथ कुछ दूसरा लिक्विड आपने मिला दिया, और इन दोनों के मोल फ्रैक्शन के हिसाब से अपना वेपर्स बन रहा है, किसी का तेजी किसी का कम, ऐसा कुछ। तो एक सॉल्यूशन का वेपर्स बन रहा है, एक प्योर लिक्विड का वेपर्स बन रहा है, और इसका जो प्रेशर है और इसका जो प्रेशर है, प्योर लिक्विड का वेपर प्रेशर और एक सॉल्यूशन का टोटल प्रेशर, इन दोनों में डिफरेंसेस होते हैं, दोनों में अंतर होता है। जैसे जैसे यहाँ पिस्टन सॉल्यूशन के अंदर जैसे जैसे पिस्टन ऊपर मूव करता जाएगा, यहाँ जो वेपर्स बनेंगे उसका जो टोटल प्रेशर है वो अलग अलग पॉइंट पे क्या होगा, अलग अलग होगा, ये चेंज करेगा। जबकि यहाँ पे पिस्टन ऊपर जा रहा है, लिक्विड वेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है, धीरे धीरे लिक्विड कन्वर्ट कर रहा है, कर रहा है, पूरा लिक्विड कन्वर्ट कर गया, लेकिन हर बार अंदर का जो वेपर्स था उसका प्रेशर क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है। ये कुछ समझ आया? एक ही प्रेशर पे सारा का सारा लिक्विड क्या हो गया, वेपराइज हो गया, वाष्पीकृत हो गया। जबकि यहाँ क्या हो रहा है, एक ही प्रेशर पे सारा का सारा लिक्विड वेपराइज नहीं हो रहा है। ये कुछ समझ आया? नहीं आया? कोई दिक्कत? ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे जैसे ये हम लोगों का एज ए ऊपर करते जा रहे हो वैसे वैसे प्रेशर क्या हो रहा है, डिक्रीज करते जा रहा है। आई बात समझ में? ठीक है, सोचो जब थोड़ा सा आपने स्पेस दिया था तो उस टाइम प्रेशर, वेपर प्रेशर कितना आ रहा है, 50 टॉर। तो अगर आप चाहते हो, सोच के बताना मेरे को, अगर आप चाहते हो कि अंदर का वेपर प्रेशर 50 टॉर है, ऊपर का प्रेशर कितना होना चाहिए, उससे कम ही होना चाहिए ना। अरे बोलो है ना, अगर इस पे आप 51 कर दोगे तो वेपराइज होगा? नहीं होगा वो, तो 50 टॉर चाहिए। अब जरा सोच के देखो, मान लो कि आपने क्या कर दिया, ध्यान से सुनना बात को, बहुत अच्छा पॉइंट क्लिक करेगा। मैंने यहाँ पे कर दिया 59, सॉरी 49, उनचास कर दिया। मुझे बताओ वेपराइज हुआ कि नहीं? सॉल्यूशन, सॉल्यूशन की बात चल रही है। ऊपर 49 है, ऊपर प्रेशर कितना है 49, उनचास टॉर का है, और नीचे कितना हमने कैलकुलेट करा है, वेपर प्रेशर 50 टॉर का है, तो ये ज्यादा ये कम। क्लियर है? तो अब सोच के देखो कि जब ये ज्यादा प्रेशर है तो पिस्टन को ऊपर खिसकाएगा, क्योंकि ऊपर का प्रेशर तो लो था, खिसकाएगा तो नीचे का जो वेपर्स बना हुआ है उसका प्रेशर डिक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा तो इसको मेंटेन करने के लिए सॉल्यूशन फिर वेपराइज होकर के आएगा। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये सॉल्यूशन है और सॉल्यूशन में जो वेपराइजेशन चल रहा है ये अलग अलग रेट से चल रहा है, और हम ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि इसमें जो वेपर प्रेशर बन रहा है, वेपर प्रेशर अब इसका यहाँ 50 था, जब पिस्टन यहाँ था तो इस वेपर्स का प्रेशर 50 था, लेकिन जब ये पिस्टन यहाँ चला गया तो इस वेपर का ही प्रेशर डिक्रीज कर गया। ये कुछ पल्ले पड़ रहा है। तो ऊपर मैंने कितना कर रखा है 49, और ये जैसे ही पिस्टन हमने ऊपर किया तो इस वेपर्स का प्रेशर ही 49 हो गया। अब बताओ क्या वेपराइज होगा? नहीं, ये रुक जाएगा, यहीं पर रुक जाएगा। अब कहेगा भैया मेरे को तुम 48 करके दो, 47 करके दो, तो मैं वेपराइज होऊँगा, क्योंकि मेरा खुद ही कितना हो गया, ये कुछ समझ आया? नहीं आया। आप देख सकते हो ये डेटा वही चीज कह रहा है। ये तीन केस आपने निकाला था, जब आपने पिस्टन को बहुत ऊपर कर दिया था, बहुत ऊपर कर दिया था, तो वेपर्स ऑलमोस्ट बन चुके थे, सारे के सारे लिक्विड बन चुके थे। तो वो पूरे वेपर्स जो बने थे उसका टोटल सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कितना निकाले हो? 37.5 टॉर। तो उस टाइम जो लास्ट बबल बचा है, सोच के बताओ मेरे को, जो अंतिम बूंद बचा हुआ था उस केस में आप चाहते हो कि वो भी वाष्पीकृत हो जाए, वेपराइज हो जाए, मुझे बताओ पिस्टन के ऊपर का जो एक्सटर्नल प्रेशर है मुझे कितना रखना पड़ेगा, 37.5 से कम या ज्यादा? सोचो, कम रखना पड़ेगा। अरे हाँ ना बोलो, ये बात समझ में आया? अगर सोच के देखो शुरू में ही हम लोग जब सॉल्यूशन पे ये 50 टॉर का अंदर का पहला में थोड़ा सा जगह दिया था, सॉल्यूशन का वेपर जो बना था उसका प्रेशर था 50, तो हमने शुरू में ही कर दिया 49 या 48 कर दिया, वेपर्स बनना शुरू हो गया, ठीक है भाई, उसको स्पेस मिल रहा है, ये मूव कर रहा है। लेकिन अब अंत में सोचो कि हमेशा चाहते हो कि 48 पे ही सारा का सारा सॉल्यूशन वेपराइज हो जाए, क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। ये कुछ समझ आया? ये कहानी है इसकी। तो इसका कंक्लूजन, इसका निष्कर्ष ये लाइन है, जैसे जैसे द्रव विलयन में अगर सॉल्यूशन ले रहे हो जिसमें दो कंपोनेंट है, वाष्पीकृत होते जाता है, वैसे वैसे कुल दाब पीटी का मान घटते जाता है, क्योंकि बचे हुए द्रव विलयन में अधिक वाष्पशील अवयव का मोल अंश घटते जाता है। क्या बोला गया ये ध्यान रखना, क्योंकि बचे हुए द्रव विलयन में देखो जो लिक्विड सॉल्यूशन जैसे कुछ वेपराइज हो रहा है तो नीचे कुछ अभी लिक्विड सॉल्यूशन बचा हुआ है, तो उसके अंदर जो अधिक वाष्पशील है, जो तेजी में वेपराइज हो रहा है, उस अवयव का मोल अंश क्या हो रहा है, घटते जा रहा है। इसका रीजन ये है, ये देखो ये घटते जा रहा है, इसके वजह से पीटी का मान क्या हो रहा है, घट रहा है। क्योंकि जब पीटी निकालते हो तो ये फॉर्मूला अप्लाई करते हो, याद करो सही से, तो ये वैल्यू क्या हो रहा है, घट रहा है। अब आप सोचोगे एक चीज और कि सर ये घट रहा है, ये बढ़ भी तो रहा है, अरे हाँ या ना, तो अगर यहाँ मल्टीप्लीकेशन जो है सो किसी चीज को घटाएगा तो इसको बढ़ाएगा भी तो, तो ऑलमोस्ट फिर कांस्टेंट ही रहना चाहिए था पीटी को, फिर ये क्यों डिक्रीज कर रहा है? तो ध्यान से सोचना, ये पीए क्या था 75, ये क्या था आपका जो घट रहा है वो उसका मल्टीप्लीकेशन कौन है 75, ये कितना है 25, ये बहुत तेजी में घटाएगा, बहुत तेजी में घटाएगा, ये, ये बढ़ाएगा लेकिन उतना तेजी में बढ़ाएगा नहीं। ये बात समझ आया? इसलिए ओवरऑल क्या हो रहा है, पीटी घट रहा है, इसलिए पूरा रिजल्ट क्या हो रहा है, पीटी घट रहा है। तो प्योर लिक्विड के केस में शुद्ध द्रव है, कोई अकेला है और एक सॉल्यूशन है, इन दोनों केस में जो टोटल प्रेशर होता है, जो वेपर प्रेशर होता है, वो अलग-अलग होता है, अलग-अलग तरीके से बदलते हैं। आई बात समझ में? प्योर लिक्विड के केस में एक ही प्रेशर पे पूरा लिक्विड वेपराइज हो जाएगा। आई बात समझ में? जबकि अगर आपने दो चीज को मिलाकर एक सॉल्यूशन बनाया है तो उसका एक रेंज होगा, उसका एक परास होगा कि पहले 50 टॉर था तो आप भाई 50 कर रहे हो, वहां से वेपराइज होना शुरू हुआ और वहां से लेकर के करते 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 आपको आपका जो एक्सटर्नल प्रेशर है उसको डिक्रीज करना पड़ेगा। शुरू में आपने क्या किया था प्योर वाटर केस में, एक बार 0.9 कर दिया, क्या आपको 0.9 के बाद मैंने बोला 0.8 करो, जरूरत ही नहीं पड़ी उसकी। ये कुछ समझ आया? क्यों? क्योंकि अंदर का प्रेशर कितना था, वन एटीएम हमेशा वन एटीएम पे चला जा रहा था, हमेशा वन एटीएम का अप्रोच कर ले रहा था, आया ना? लेकिन ऐसा होता वाटर भी ऐसा करने लगता कि भैया मेरा अंदर का प्रेशर वन एटीएम है और थोड़ी देर बाद अब मेरा प्रेशर खुद ही जीरो पॉइंट नाइन हो गया, तो फिर क्या होता, ऊपर वाले के प्रेशर के बैलेंस हो गया। तब कहता है कि भाई ऊपर वाला तुम जो एक्सटर्नल लग रहे हो अब कम करो तो मैं वेपराइज होऊँगा। अरे बोलो हाँ या ना? लेकिन ऐसा वाटर करता नहीं। प्योर में क्या होता है, शुद्ध द्रव में क्या होता है कि इंटरनल जो वेपर प्रेशर है वो क्या है, एक कांस्टेंट है, एक नियत ताप पर उसका वैल्यू क्या है, फिक्स है। भैया ऊपर से जैसे ही कम करोगे वो अपना जैसे कि अंदर से वेपराइज करने वो स्पेस बढ़ाएगा, वेपर में वो कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, और उस प्रेशर पे वो पूरा लिक्विड जो है सो कि वेपर में चला जाएगा। कोई दिक्कत? ठीक है, इसका आगे कहानी कल हम लोग करेंगे। थैंक यू। ये आप नोट कर लीजिए, ये डेटा आपने किया है पहले ये, फिर ठीक है, तो आप ये निष्कर्ष नोट कर लो। आज के क्लास के थ्योरी का यही कंक्लूजन है। Thank you.